इस क्वेश्चन में आपके पास इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि free expansion of an ideal gas under adiabatic condition के लिए क्या करेक्ट ऑप्शन होगा। तो चूंकि फ्री एक्सपेंशन बोला गया है तो इसका मतलब बाय डिफ़ॉल्ट क्या है कि आपका सराउंडिंग का फोर्स या प्रेशर क्या होगा, जीरो होगा, यानी एक्सटर्नल फोर्स या प्रेशर क्या इसमें जीरो है। तो इस केस में क्या होता है कि विदाउट एनी एक्सटर्नल फोर्स या प्रेशर हम लोग वर्क नहीं करते, तो यहाँ वर्क क्या होगा, वर्क होगा जीरो। ठीक है, चूँकि adiabatic condition बोला गया तो इसका मतलब हीट एक्सचेंज क्या होगा, जीरो, तो क्यू क्या हो गया, जीरो। अगर हम लोग अप्लाई करते हैं फर्स्ट लॉ तो आपके पास क्या है, तो हमारे पास है Q plus work equal to क्या होता है, डेल्टा यू। तो यहाँ पे आपका क्यू जीरो है, वर्क जीरो है, इसका मतलब क्या हो, डेल्टा यू भी क्या होगा, जीरो होगा। अब डेल्टा यू का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, N C V delta T. तो अगर डेल्टा यू जीरो है इसका मतलब डेल्टा टी भी क्या होगा, जीरो होगा। डेल्टा टी जीरो है इसका मतलब टेम्परेचर क्या होगा, ये होगा कांस्टेंट, यानी free expansion in adiabatic condition में टेम्परेचर चेंज नहीं होता है। अब ध्यान देना कौन सा रिलेशन हमारा करेक्ट होगा, तो हमारा हमारा जो ऑप्शन ए है हमारे सॉल्यूशन से मैच कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन ए। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।